अमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हमारे यूट्यूब चैनल में एक बड़ी घटना से आप लोगों का सामना होगा। नजर अंदाज करने की गलती ना करें। एक बड़ी घटना आप लोगों के साथ आज घटित होने वाली है। इसलिए आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों में प्रदीप मिश्रा, आज की जो भविश्यवानी आप सभी को बताने वाले हैं दोस्तों, ऐसी भविश्यवानी हम आज तक किसी को नहीं बताएं हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की जो भैंकर घटना आप सभी के जीवनकाल में होने वाले हैं, दोस्तों जब इसे आप सुनेंगे, तो दोस्तों आप एकदम उचल पड़ोगे। एक घर नहीं छूटना चाहिए, पूरी गाँव और महले में मिठाई बांट दो, जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों खुशखबरी ही इस प्रकार आप सभी के जीवनकाल में होने वाले हैं, आपको मिलने वाले हैं, स्वयम भगवान ने आपको यह बड़ा और भयंकर शु जी हाँ दोस्तों, मैं प्रदीप मिश्रा, जो भविश्यवानी आज हम आप सभी को बताने वाले हैं, जो चमतकार आप सभी के इस परचे में लिखा है दोस्तों, वह आज तक किसी के परचे में ऐसी भयंकर शुब संकेत नहीं आया है, ऐसी शुब योग का निर्मान नहीं हुआ है जो आपके अब कुंडली में हो चुका है आपकी राशी में आ चुका है जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को इस परचा में बताने वाले हैं कि आखिर्व कौन सा शुभ योग क्या चमतकार स्वयम भगवान ने कर दिये हैं जो की इस परचा में निकला है दोस्तों यह प अब ही को बताने वाले हैं। दोस्तों भगवान तो सभी के जीवन में चमतकार करते हैं, अच्छा फल देते हैं। लेकिन दोस्तों आपकी कुंडली में ऐसा चमतकार हम आज तक नहीं देखे थे। अपने पिछले समय में बहुत ही तकलीफ में थे, बहुत ही परेशानी का सामना किये थे। आप उस समय किसी को याद नहीं किये थे, सिर्फ भगवान को याद किये थे। आप ये सोचते होंगे कि हे भगवान, आज हमें ये तकलीफ है तो कल इससे ज्यादा हमें सुख देना और वही पुकार अब आपको स्वयम भगवान ने सुन लिया है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि आपकी जिंदगी में एक बहुत ही सुनहरा अवसर आने वाला है। एक मातर ऐसा मौका आपको मिलने जा रहा है जिसे आप ईश्वर का आशिरवाद मान सकते हैं। जीस मौके में इतनी ताकत है, यह आपकी जिंदगी को पूरी तरह से बदल कर रख देगा दोस्तों, जो आपने सोचा नहीं होगा, वह सब कुछ आपको मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, दुनिया की हर एक खुशी आपके कदमों में आने वाली है और ना केवल खुशियां, बलकि आपके शत्रू आपकी छुपे हुए दुश्मन आपके अपनों में ही छुपे हुए शत्रू है। पांगते थे तो वह आपसे मुह मोड लेते थे। आपके कश्ट को देखकर उनको बहुत ही खुशी होता था। मन ही मन वह बड़ा ही खुश होता था तो दोस्तों अब उन दुश्मनों का खुशी दुख में बदल जाएगा। वैसे हम आपको बता दें कि पानी सिर के उपर से जा चुका है और अब समय आ गया है कि आपको भी अब कुछ ना कुछ प्रयास करके कुछ ना कुछ बड़ा करना होगा। और हम आपको बता दें कि आपको बहुत बड़ा मौका देने। तो हम आपसे गैरिनिंटी के साथ कहते हैं कि आप कुछ बहुत ही कीमती, बहुत ही बहुमूल्य खजाने को अपने हाथ से जाने देंगे। जी हाँ दोस्तों, इस अवसर को एक हजाना ही कहेंगे, क्योंकि ये आपके लिए बहुत कुछ लेकर आया है, तो वीडियो को पूरा दे और ठंडे दिमाग से एकदम अकेले में शांत मन के साथ देखें, ताकि हर एक बात जो हम आपको बताने जा रहे हैं, आपको। बहस में ना पड़े, वरना आप अपनी समय और अपनी उर्जा दोनों ही पर बात करेंगे। तो दोस्तों, यह तो कुछ सावधानियों जो आपको बरतनी है, अब हम आपको बता दें कि आपका स्वास्थिय, बिजनेस, व्यापार में भी क्या-क्या चमतकार होंगे। इंकम के साथ खर्चे भी ज्यादा रहेंगे। इस समय अपने बजट का भी ध्यान रखना आवश्यक है। कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेते समय किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह मशवरा कर ले तो उचित होगा। किसी भी समस्या में घर के वरिष्ठ लोगों का मार्गदर्शन अवश्य लें। इसलिए समय का भरपूर सदुपयोग करें। विशेश व्यक्तियों से मुलाकात सार्थक रहेंगी। आप अपने वक्ट चातुर्य से तमाम बाधाओं को पार करते हुए। आगे बढ़ सकेंगे। निश्चित सफलता प्राप्त करेंगे। घर में कोई मांगलिक कार्य संबंधी योजनायों बनेंगी या किसी मांगलिक अवसर पर जाने का निमंतरन मिलेगा। व्यस्त दिन्चर्या के बावजूद कुछ समय घर परिवार के साथ आन अलाइन शॉपिंग और मौज मस्ती में भी व्यतीत होगा। बड़े बुजर्गों का सने एवं आशीरवाद भी घर परिवार पर बना रहेगा। आज कुछ खास जानकारियां हासिल होंगी और किसी खास प्रोजेक्ट पर पैसा लगाना लाभधायक साबित होगा और आप अपनी मेहनत और पराक्रम द्वारा अपना कोई सपना साकार कर सकेंगे। आर्थिक स्थिति भी सुद्रिध और सशक्त बनेगी। ध्यान रखें कि कभी कभी बहुत अधिक सोच विचार करने से उपलबधियां हाथ से निकल भी सकती हैं। रुके हुए सरकारी कामों को पूरा करने में कुछ व्यवधान रहेंगे इसलिए किसी द्धानी आपकी तरक्की में सहायक रहेंगी। जल्दबाजी तथा भावुकता में कोई भी निर्णय ना ले, इससे कोई गलती होने की आशंका है। रुपए पैसे के लेंदेन संबंधी मामलों में भी किसी पर भरोसा भी ना करें। तथा अपने निर्णय को ही प्राथम पर रखें। कोड की इस संबंधी मामलों में अभी किसी प्रकार का समाधान मिलने की उम्मीद नहीं है। अतियात्म विश्वास रखना भी नुकसान का कारण बनता है। अपनी फिजूल खर्ची पर अंकुष लगाएं। बेहतर होगा कि फिजूल के संपरकों से दूर ही जहे क्योंकि इन से समय और पैसा नश्ट होने के अलावा और कुछ हासिल नहीं होगा। विपरीत परिस्थितियों को शांति पूर्ण तरीके से हल करें तो अच्छे परिणाम मिलेंगे। व्यवसाइक गतिविधियों में निश्चित रणनीती बना कर काम करने से नही। य एक बार में अच्छी तरह से समझ में ना आए तो आप उन्हें दोबारा देखकर अच्छी तरह से समझ लें और कुछ जगहों पर आपको कौपी और पैन की आवश्यक्ता भी रहेंगी।